मोखिक प्राश्न का सुन्य क्यों मेहतपूर है तर सुन्य इसले मेहतपूर है कि वह एक ऐसा अंक है जो अन्य अंकों के बाद आकर उसके ताकत को स्कुना बढ़ा देता है प्राश्न का एक के आगे एक सुन्य लगाने पर कितना बन जाता है तर एक के आगे एक सुन्य लगाने पर दस बन जाता है प्राश्न का एक हजार कब बनता है उत्तर सो के आगे एक सुन्य लगाने पर एक हजार बनता है लखित प्रश्णक कभी किसकी ताकत को जान गया है उत्तर कभी शुन्य की ताकत को जान गया है प्रश्णकक कभी किन्हे साथ बिठाने के लिए कहे रहा है जिने हम कुछ नहीं समस्ते प्रश्णगर इस कवीता से क्या संदेश मिलता है उत्तर इस कवीता से हमें यह संदेश मिलता है कि किसी को अपने से कम नहीं संबजना चाहिए छोटी वस्तू भी महतपूर्ण होती है बुक एक्ससाइज सही उत्तर चुनकर टिक लगाओ किस अंके साथ सुन्य लगाने पर दस हजार बन जाता है एक हजार सौ में कितने सुन्य होते हैं दो परियावाची सब्दों से मिलाओ मतलब अर्थ आसै सकती ताकत बल निश्य पक्का इरादा धर्ती प्रित्वी जमीन वन विछेद करो सुन्य साहलंत उ नाहलंत याहलंत अ सुन्य सक्ती साहलंत अ काहलंत अ हलंत इ सक्ती निश्य नाहलंत इसाहलंत अ हलंत अ यहलंत अ उधारन देखो और लिखो सुनने का कुछ भी मतलब नहीं मैं अब इसको जान गया हूँ जिनको कुछ भी नहीं समझते उनको साथ बिठा देंगे